इस भागती दौड़ती ज़िंदगी में जितना ज़रूरी रवैया है, उतनी ही ज़रूरी रोटी भी है। तो क्या एक कलाकार सिर्फ मान और सम्मान पे रह सकता है? उसे अपना परिवार पालने के लिए आय भी चाहिए। एक संगीतकार के लिए अपने रॉयल्टी के पैसे मिलना जितना उसका अधिकार है, उतना ही the Indian Performing Rights Society IPRS की ज़िम्मेदारी भी। हमारे साथ आज मौजूद हैं आईपीआरएस के स्पोक्स पर्सन मिस्टर Mayur Puri, जो कि संगीत की दुनिया में एक बड़ा नाम होने के साथ साथ आईपीआरएस के ज़रिए कई कलाकारों को उनका रॉयल्टी दिलवा रहे हैं। उनसे हम बातचीत करेंगे और जानेंगे कि रॉयल्टी और आईपीआरएस का क्या महत्व है संगीतकारों के लिए।
Hello Mayur ji.
Hello Shuchi, नमस्कार, कैसी हैं आप?
ऑल गुड, आप कैसे हैं?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बिल्कुल आनंद से हूँ और इस वक्त तो मैं बहुत ही ज़्यादा मज़े ले रहा हूँ आपके इस कार्यक्रम के। ये Anahad की बहुत अच्छी कोशिश है कि कैसे हमारे फोक आर्टिस्टों को प्लेटफॉर्म दिया जाए, कैसे उन्हें लोगों तक उनका म्यूज़िक पहुँचाया जाए। बहुत खूबसूरत शाम है, मैं बहुत एंजॉय कर रहा हूँ इसको। और सावन खान जी ने कितना कमाल का गाना ये गाया, रंग ही रंग, बहुत मज़ा आया। और यही तो चीज़ें हैं जो होनी चाहिए, यही म्यूज़िक है जो लोगों तक पहुँचना चाहिए। And I am very happy कि मैं भी इसका छोटा सा हिस्सा बन पा रहा हूँ। आप बताइए, आप आईपीआरएस के बारे में मुझसे कुछ पूछना चाहती थी।
सबसे पहले तो मैं चाहूँगी कि आप बताएँ आईपीआरएस क्या है और ये कलाकार के लिए क्यों ज़रूरी है?
हाँ, आईपीआरएस का मतलब है Indian Performing Rights Society, यानी कि जो कलाकार होते हैं, यानी कि म्यूजिक बनाने वाले, गीत लिखने वाले, शब्द लिखने वाले, या गानों को बना के और फिर उसका रिकॉर्ड बना के उसकी रिकॉर्डिंग को सब जगह भेजने वाले, यानी कि जो म्यूजिक कंपनी हो गई, यानी कि इस तरीके के जितने भी लोग हैं जो म्यूजिक फील्ड के अंदर काम करते हैं, ऑथर्स, कंपोजर्स, lyricist या पब्लिशर्स, इन सब की एक मेंबरशिप कंपनी है जिसका नाम है आईपीआरएस।
जी। जी।
और ये कंपनी सिर्फ इंडिया में नहीं है, ऐसी कंपनियाँ हर देश में दुनिया में है। जैसे अमेरिका में एसकैप है, लंदन में पीआरएस है। तो ऐसे उनका काम यही है कि अपने अपने देश के कलाकारों की जो रॉयल्टी क्रिएट होती है, यानी कि उनके काम से जो एक्स्ट्रा आय जनरेट होती है, जब बार बार वो उनका म्यूजिक बजता है गाना कहीं ना कहीं, तो उसकी एक इनकम जनरेट होती है, उस इनकम को कलेक्ट करना और हक से सबकी इनकम डिस्ट्रीब्यूट करना, ये होता है आईपीआरएस का काम।
जी।
तो आईपीआरएस ये है Indian Performing Rights Society.
मैं अपने कलाकारों की तरफ से आपसे पूछना चाहूँगी कि रॉयल्टी क्या होती है और आईपीआरएस से कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं?
हाँ, बहुत अच्छा सवाल है आपका। देखिए, रॉयल्टी का मतलब ये होता है कि जब आपने एक गाना बनाया है, चाहे वो लिखा है, चाहे कंपोज किया है, चाहे पब्लिश किया है, एक बार आपने एक गाना बना लिया तो वो गाना सिर्फ एक बार बजता है ऐसा तो है नहीं।
जी।
ऐसा तो नहीं कि आपने एक ही प्रोग्राम किया, उसमें एक ही बार गाना बजा और फिर बाद में सब भूल गए, ऐसा तो नहीं होता है। अच्छे गाने बार बार बजते हैं, अलग अलग जगह पे बजते हैं, कभी टीवी पे बजता है, कभी फिल्म में बजता है, कभी रेडियो पे बजता है, कभी किसी होटल में बजता है, कभी शादियों में बजता है, कितनी जगह पे हमारे गाने बजते हैं।
जी।
उसके बाद गाना हो गया, सावन हो गया, स्पॉटिफाई हो गया, यूट्यूब हो गया, हर जगह पे गाने बजते हैं। एक ही अच्छा गाना होता है लेकिन सब जगह पे बजता है। तो जब जब वो गाना बजता है, और एक बार नहीं कई बार बजता है, जब जब वो गाना बजता है तो लोगों को खुशी देता है। जब लोगों को खुशी देता है तो लोग उसे बार बार सुनते हैं, तो उसकी एक आय जनरेट होती है, उसकी एक इनकम जनरेट होती है। तो जितनी बार वो आय उसकी पैदा होती है उतनी बार वो जो ओरिजिनल राइटर है या ओरिजिनल कंपोजर है या ओरिजिनल कलाकार है जिसने ये गाना बनाया उसको कुछ तो मिलना चाहिए, है ना।
जी।
ये तो सही बात है, तो हक की बात है भाई।
बिल्कुल।
जितनी बार आप सुन के गाना मजा ले रहे हो उतनी बार उस आर्टिस्ट को कुछ तो मिलना चाहिए। उसको बोलते हैं रॉयल्टी। वो जो कुछ है, वो जो थोड़ा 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 करके हर जगह से इकट्ठा होता है और इकट्ठा होके काफी अच्छा अमाउंट बन जाता है, उसे कहते हैं रॉयल्टी। और ये हर कलाकार का हक है, ये उसे मिलना ही चाहिए। जहां जहां पे गाना बजे वहां से उसकी थोड़ी आमदनी जनरेट हो और वो कलाकार तक पहुंचे, उसे कहते हैं रॉयल्टी।
जी।
और आईपीआरएस का काम यही है कि इस रॉयल्टी को वो इकट्ठा करे और लोगों में बांटे। लेकिन ये प्रोसेस को आसान करने के लिए आईपीआरएस आपके लिए काम कर सके, इसीलिए आपको भी कुछ मेहनत करनी होगी।
जी।
एक कलाकार होने के नाते आपको अपने गाने आईपीआरएस में रजिस्टर करने होंगे, आपको मेंबर बनना पड़ेगा, जो कि बहुत ही आसान है।
Okay.
आईपीआरएस की एक वेबसाइट है, आईपीआरएस की ऑफिस भी है। आप आके वहां पे एक सिंपल सा फॉर्म है, आसान सा है, भर के आप उसके मेंबर बन सकते हैं। और मेंबर बनने के बाद में आप आईपीआरएस को बार-बार बताते रहें कि ये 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 मेरे गाने हैं और ये यहाँ यहाँ बज रहे हैं, जितना आप बता सके। वरना अपने आप भी अगर आपके साथ में बाकी कोई म्यूजिक कंपनी है या जिन लोगों ने पब्लिश किया है वो लोग भी डेटा, वो लोग भी इंफॉर्मेशन जो है वो देते रहेंगे। और ये सारी इंफॉर्मेशन क्रॉस चेक करके जब आपका अ, हमको पता चल जाएगा कि कहाँ कहाँ आपका गाना बज रहा है, तो वो सारी जो इनकम उससे जनरेट हुई है, उससे आपकी जो आय जनरेट हुई है वो सीधा आपके बैंक अकाउंट में आप तक पहुंचा दी जाएगी।
जी।
तो आईपीआरएस के मेंबर बने और रजिस्टर करें जितना जल्दी हो सके। हर कलाकार के लिए बहुत जरूरी है।
Thank you so much Mayur ji, thanks a lot. नमस्ते।
Thank you Shuchi, बहुत मजा आया आपसे बात करके। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।